हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel LWD job में। यदि आप टीचर बनना चाहते हैं, job सर्च कर रहे हैं, तो बिल्कुल जितने भी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन जारी होते हैं, चाहे वह गवर्नमेंट job हो, प्राइवेट job हो या फिर ऐसे डिपार्टमेंट की vacancy जिसकी सूचना आप लोगों तक नहीं पहुँच पाती है, मेरे द्वारा आप लोगों को समय पर सूचना दी जाती है ताकि अंतिम तिथि निकलने से पहले आप लोग आवेदन कर सकें। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो कि वीडियो बाद में देखते हैं, date निकल जाती है और उसके बाद जो है कमेंट करते हैं कि आपका जो फॉर्म है वो सबमिट ही नहीं हो पा रहा है। उसकी केवल एक ही जो है वजह होती है कि आप लोगों ने जो है समय पर वीडियो नहीं देखा है और अंतिम date के बाद जो है फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो रेगुलर बने रहें चैनल पर, जब तक आपकी job नहीं लग जाती है चैनल से जुड़े रहें। शिक्षक भर्ती के जितने भी एडवर्टीजमेंट जारी होते हैं आप लोगों तक सूचना जो है वीडियो के माध्यम से पहुंचाई जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। यदि आपका सब्जेक्ट नहीं है, आपके रिलेशन में, आपके फ्रेंड्स में अगर किसी का सब्जेक्ट है तो वह भी अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं, इस वीडियो में हम दो vacancy की बात करने वाले हैं। दोनों अलग-अलग राज्यों के जो विज्ञापन जारी किए गए हैं। PM Shri CRPF KVS Ranchi से vacancy है और दूसरा जो विज्ञापन जारी किया गया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद KVS से। सभी विषयों की vacancy निकाली गई है। यहाँ आप लोगों को सभी सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे हर पोस्ट में। तो चलिए देख लेते हैं, सभी राज्यों के कैंडिडेट जो है बिल्कुल KVS में जाने के लिए अलाउ हैं। सबसे पहले जो है हम लोग PM Shri केंद्रीय विद्यालय सीआरपीएफ रांची की जो vacancy है उसमें हम सब्जेक्ट देख लेते हैं, किस पोस्ट की जो है कौन कौन से सब्जेक्ट की vacancy आई हुई है। सबसे पहले इन्होंने एज लिमिट दिया हुआ है, 18 से लेकर पैंसठ वर्ष तक के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पीजीटी बायोलॉजी की vacancy है। पीजीटी बायोलॉजी में क्वालिफिकेशन जो है आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए, एमएससी कोर्स आपने किया हो, साथ में आपके दो सब्जेक्ट आपने ग्रेजुएशन लेवल पे पढ़े हो तो ही आप पीजीटी बायोलॉजी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें बॉटनी या जूलॉजी तो एक सब्जेक्ट होगा ही, ठीक है, इनमें से एक सब्जेक्ट तो होना जरूरी है। इसके अलावा life science, bio science, genetic, microbiology, biotechnology, molecular bio, plant physiology, इसमें से एक सब्जेक्ट हो, ठीक है। तो ग्रेजुएशन में आपने दो सब्जेक्ट इनमें से पढ़े होने चाहिए। साथ में बीएड बिल्कुल पीजीटी के लिए यहाँ पर कहा गया है। English medium, Hindi medium candidate बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी इंग्लिश और मैथमेटिक्स की जो vacancy है, आपकी बैचलर डिग्री स्नातक आपका 50% अंकों के साथ में होना चाहिए। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप देखें, टीजीटी इंग्लिश के लिए इंग्लिश आपने ग्रेजुएशन में तीनों साल पढ़ी हो, टीजीटी मैथ्स के लिए मैथ के साथ में कोई भी जो है आपका सब्जेक्ट रहा हो, physics, chemistry, electronics, computer science या स्टैटिस्टिक्स, इसमें से एक सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, ठीक है। सी टेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए, सी टेट paper टू। पढ़ाने का जो यहाँ पर प्रोफिशिएंसी जो है हिंदी इंग्लिश मीडियम में रहेगा।
कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की vacancy है, जिसमें कंप्यूटर में डिग्री डिप्लोमा वाले बिल्कुल एलिजिबल रहते हैं, चाहे आपने बैचलर डिग्री, मास्टर डिग्री किसी भी सब्जेक्ट से किया हो, चाहे आपने साइंस से किया हो या फिर किसी भी सब्जेक्ट से किया हो, ठीक है, या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपके पास है any subject with minimum A level from DOEACC, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए कोई भी डिग्री डिप्लोमा वाले जिन्होंने कंप्यूटर में डिग्री डिप्लोमा कोई भी हासिल किया है ग्रेजुएशन के साथ में, पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में, कंप्यूटर अनुदेशक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। काउंसलर की भी vacancy है बीए या बीएससी psychology में, साथ में certificate of diploma in counselling. Game coach की vacancy है ग्रेजुएशन के साथ में फिजिकल एजुकेशन यानी वीपीएड डिप्लोमा डिग्री होनी चाहिए। नर्स डिप्लोमा इन नर्सिंग में। स्पेशल एजुकेटर टीचर की vacancy है जिसमें बीएड स्पेशल एजुकेशन में होना चाहिए। एक आप देखें बाल वाटिका टीचर्स की भी जो है vacancy हर स्कूल से आ रही है, जिसमें ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में होना चाहिए और आपने डिप्लोमा किया हो प्री प्राइमरी जिसमें nursery teacher education, pre school education, early childhood education programme DECEd या फिर बीएड नर्सरी आपने किया है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप दो पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अलग-अलग जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने होंगे। सबसे पहले जो है स्कूल की मेन वेबसाइट पर आना है, PM Shri Kendriya Vidyalaya CRPF Ranchi. Announcement section में आप लोगों को यहाँ पर नजर आ जाएगा एडवर्टीजमेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर। उसके बाद जो है नीचे कॉन्ट्रैक्चुअल इंटरव्यू 2024-25 बायोडाटा फॉर्म, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट vacancy डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय विद्यालय। तो serial number one and two ये दोनों ही vacancy से संबंधित है। फर्स्ट जो है रजिस्ट्रेशन लिंक है, दूसरा एलिजिबिलिटी, आ, सारी डिटेल आप लोगों को यहाँ पर मिलेगी। तो चलिए सबसे पहले जो हम देख लेते हैं सब्जेक्ट, Salary वगैरह भी सारी चीजें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। पेमेंट आपका क्या रहेगा, तो पीजीटी में सभी सब्जेक्ट की vacancy है जिसमें 27,500 पीजीटी के टीचर्स की Salary रहेगी। टीजीटी ऑल सब्जेक्ट की vacancy है जिसमें 26,250 पर मंथ रहेगी। पीआरटी में 21,250 पर मंथ Salary रहेगी। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर सिक्स टू टेंथ के लिए 26,250 एंड थर्ड टू फिफ्थ के लिए 21,250 Salary है। उसके बाद sports coach, music instructor, art and craft, band instructor, dance instructor, yoga teacher, special educator, इन सब की vacancy जो है आप देखें इक्कीस हजार से अधिक है। काउंसलर के लिए 26,250 per month, doctor 1,000 per working day, nurse के लिए भी जो है 750 पर वर्किंग डे, ये जो है Salary है, आप देख सकते हैं।
उसके बाद जो है क्वालिफिकेशन वो आप देख सकते हैं, पिछले वीडियो में देखिएगा, वहां पर भी मैंने आप लोगों को बताया है और इससे पहले जो एडवर्टीजमेंट था वहां पर भी आपको बताया है कि पीजीटी के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन साथ में बीएड मांगा ही जाता है, ठीक है। और अगर आप टीजीटी के लिए अप्लाई करेंगे तो टीजीटी में ग्रेजुएशन प्लस बीएड और सीटेट paper टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहें। BEd pass in CTET central teacher eligibility test paper two. पढ़ाने का जो यहाँ पर तरीका रहेगा हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों रहेगा। प्राइमरी टीचर्स की भी vacancy है, तो यहाँ पर सभी विषयों की vacancy है। बाल वाटिका टीचर्स की भी vacancy है, ये आप देख सकते हैं। बाल वाटिका टीचर्स की जो Salary रहेगी वो पीआरटी के टीचर्स के ही बराबर है। तो पूरा जो है एडवर्टीजमेंट मैंने देख लिया, बट इसमें कहीं पर भी जो last date नहीं नजर आई। लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा, यदि आप लोगों को last date दिख रही है तो बिल्कुल आप लोग चेक करें, क्योंकि मुझे तो बिल्कुल भी नहीं नजर आई। तो मेरा मानना है, मेरा सजेशन ये है कि जो भी अप्लाई करना चाहते हैं इस vacancy के लिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय विद्यालय, ये न्यू दिल्ली में है ये स्कूल, तो आप लोग सेवन डेज के भीतर ही जो है अप्लाई कर दें, ठीक है। और दूसरी जो vacancy है PM SHRI केंद्रीय विद्यालय रांची, इसमें भी जो है इन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह सारी चीजें यहाँ पर मेंशन कर दी, बट last date इसमें भी नहीं दिखी मुझे। दोनों ही लिंक विज्ञापन के आप लोगों को शेयर कर दिए जाएंगे। जो वीडियो होता है उसके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप देखा करें। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.